तो हमने देखा कि आर्थिक उदारीकरण के उद्देश्य क्या थे और किन विशेषताओं को ध्यान में रखकर यहाँ पर काम किया जाता रहा। साथ ही अब हम यहाँ पर देखेंगे कि आर्थिक उदारीकरण की दिशा में कौन-कौन से और प्रयास लगातार किए जाते रहे। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि उद्योग और व्यापार के क्षेत्र में जो विदेशी पूंजी निवेश की जो सीमा 40 प्रतिशत थी उसे बढ़ाकर इक्यावन प्रतिशत कर दिया गया। इन आंकड़ों पर अगर हम एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि आर्थिक उदारीकरण की दिशा में लगातार प्रयास किए जाते रहे और उसका एक पॉजिटिव रिजल्ट भी हमको सामने आया हमारे। साथ ही ऐसी मशीनें जिनका मूल्य दो करोड़ था या फिर वो उस फर्म की कुल पूंजी के 25 प्रतिशत के बराबर थी, तो दोनों ही मशीनों के आयात पर जो कर था उस कर में पहले आयात पर जो था वो पूर्व अनुमति की जरूरत थी, तो वो जो पूर्व अनुमति वाली बात थी वो यहाँ उदारीकरण के चलते उनको समाप्त कर दिया गया। वैसे ही यहाँ पर एक और बात देखने को मिली कि एमआरटीपी का जो अधिनियम था वो समाप्त किया गया, लेकिन फिर भी 100 करोड़ से अधिक की पूंजी वाली जो कंपनियां हैं उन पर ये जो प्रतिबंधात्मक व्यापार व्यवहार अधिनियम था अभी भी लागू रखा गया। साथ ही इसके अंतर्गत ये भी देखा गया कि छह क्षेत्र ऐसे थे जिनको छोड़कर बाकी क्षेत्रों में लाइसेंस की जो व्यवस्था थी, पूर्व अनुमति की जो व्यवस्था थी वो पूरी तरीके से समाप्त कर दी गई। छह क्षेत्र के बारे में अगर हम देखें तो रक्षा, परमाणु ऊर्जा, कोयला, खनिज, तेल खनन और रेलवे परिवहन को छोड़कर बाकी सभी से जो ये व्यवस्था थी लाइसेंसिंग और प्रतिबंधात्मक व्यवस्थाएं जो थी वो समाप्त कर दी गई। यहाँ हमने देखा कि इससे जो सार्वजनिक क्षेत्र के जो उद्यम थे उनमें जो कमियां थी, जो दोष व्याप्त हो गए थे, उनमें काफ़ी हद तक सुधार आया और उद्योगों को एक नई दिशा मिली। अब अगर हम ये देखें कि उदारीकरण की नीतियों के अंतर्गत जो विदेशी निवेश के क्षेत्र थे वहाँ पर क्या-क्या काम किए गए, तो इन आंकड़ों पर हम एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि यहाँ उद्योगों में इक्यावन प्रतिशत तक के विदेशी पूंजी निवेश की अनुमति अब प्रदान कर दी गई। साथ ही जो नई मशीन होने की जो शर्त थी कि उन्हीं मशीनों का आयात किया जाए, जो नई नई मशीन हो, बिल्कुल न्यू मशीन हो, ऐसी जो शर्त थी सरकार की वो यहाँ पर समाप्त कर दी गई। और ये प्रयास किया गया कि जो विदेशी कंपनियां हैं, ये भी किया गया कि जो विदेशी कंपनियां हैं वो अब अपने ट्रेडमार्क का उपयोग भी कर पाएंगी, क्योंकि ट्रेडमार्क की अनुमति नहीं थी उपयोग करने की, इसलिए भी बहुत सारे जो विदेशी कंपनियां थी वो भारत में विनियोग करने से हिचकिचाती थी। तो ये जो व्यवस्था थी ट्रेडमार्क का उपयोग न करने की, उसे भी यहाँ पे समाप्त कर दिया गया। अब विदेशी विनिमय के क्षेत्र में औद्योगिक उदारीकरण के चलते एक काम ये भी किया गया कि जो गैर प्राथमिकता वाले उद्योग थे, पहले से प्राथमिक उद्योगों में हमने देखा कि विदेशी निवेशों को यहाँ पर स्थान दिया गया, लेकिन यहाँ पर जब उदारीकरण की बात आई तो उदारीकरण की नीतियों में जो गैर प्राथमिकता वाले उद्योग थे वहाँ पर भी विदेशी निवेश को अवसर प्रदान किया गया।
साथ ही यहाँ पे ये भी देखा गया कि भारतीय पूंजी बाजार जो है, जो जिसे हम कहते हैं स्टॉक एक्सचेंज शेयर मार्केट है, वहाँ पर भी विदेशी जो निवेश है उसको अनुमति प्रदान कर दी गई। तो इन सब बिंदुओं के आधार पर हमने देखा कि जब उदारीकरण के अंतर्गत विदेशी निवेश के संबंध में बहुत सारे प्रतिबंधों को हटा दिया गया, तो जो चीज़ें हमको सामने आई हमारे पास, उसमें हमने देखा कि जो विदेशी निवेश का लक्ष्य 10 अरब डॉलर निर्धारित किया गया था, उसमें जो वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे में वो विदेशी निवेश 133 मिलियन डॉलर का था और उन्नीस सौ छियानवे संतानवे में ये जो निवेश का जो उद्देश्य था या हमारा जो हमने एक्सपेक्ट जो किया था, ये लगभग 6000 मिलियन डॉलर तक हो गया था। अब आयात के क्षेत्र में अगर हम देखें कि उदारीकरण के चलते आयात के क्षेत्र में कौन-कौन सी अच्छी बातें हमको देखने को मिली, तो सबसे पहले हमने यहाँ पर देखा कि 1 अप्रैल उन्नीस को एक छः वर्षीय योजना यहाँ पर लागू की गई, जिसमें 2700 वस्तुएँ ऐसी थी जिनके आयात पर अभी तक या तो प्रतिबंध था और या तो टैक्स के कारण या बहुत सी आयात की नीतियों के कारण उनका आयात देश में किया जाना कठिन था। तो ऐसी 2700 वस्तुओं की एक सूची बनाई गई जिनको, जिनके आयात को बहुत अधिक सरल बना दिया गया। तो यहाँ से उद्योगों को एक नई दिशा मिली। दूसरा, आयात के क्षेत्र में एक ये बात भी देखी गई कि मुद्रा और बैंकिंग व्यवस्था के क्षेत्र में आ, कुछ इस तरह से परिवर्तन किए जा सके, क्योंकि आयात के लिए हमको विदेशी मुद्रा की ज़रूरत थी और देश की मुद्रा को विदेशी मुद्रा में परिवर्तित कर पाना एक बहुत टेढ़ी खीर थी। तो कहीं ना कहीं ये प्रयास किया गया कि ये जो व्यवस्था है विदेशी मुद्रा के परिवर्तन की, उसको आसान बनाया जा सके। तो बैंकिंग जो व्यवस्थाएं थी, वित्तीय जो व्यवस्थाएं थी, उनमें इस प्रकार का परिवर्तन किया गया कि आसानी से जो मुद्रा है देश की उसको विदेशी मुद्रा में परिवर्तित किया जा सके, ताकि ये जो आयात और निर्यात व्यापार है उनकी जो गति है वो बनी रहे। साथ ही यहाँ पे ये भी प्रयास किया गया कि जो सोने और चांदी का आयात है, क्योंकि भारत में सोने और चांदी का जो की मांग है वो परंपरागत कारणों से और अन्य कई कारणों से लगातार बनी रहती है। तो आर्थिक विकास में क्योंकि इसका काफ़ी महत्वपूर्ण एक रोल था, तो यहाँ सोने और चांदी के आयात पर भी जो बहुत सारे प्रतिबंध लगे हुए थे उन प्रतिबंधों को कम किया गया। तो ये तो रही बात आयात के क्षेत्र की। अब अगर हम बात करें कि उदारीकरण से सुधार क्या आया, अभी हम जो देख रहे थे उसके अंतर्गत हमने देखा कि किन किन क्षेत्रों में हमने उदारीकरण लागू किया और हमको क्या आउटपुट मिला। अब हम देखते हैं कि कहाँ कहाँ कौन कौन से दोष थे जिनमें हमको सुधार देखने को मिला उदारीकरण के फलस्वरूप।
तो यहाँ हम देखते हैं कि भुगतान संतुलन की जो हम बात कर रहे थे, हमने देखा कि एक प्रॉब्लम थी, निर्यात हो नहीं रहा था और आयात हमको लगातार करना था, तो भुगतान संतुलन की वहाँ पे जो प्रॉब्लम आ रही थी अब वो सॉल्व हो गई थी, क्योंकि अब हमारे देश में जो प्रोडक्ट बन रहे थे उनकी गुणवत्ता बहुत अच्छी थी, हम अच्छे कच्चे माल का प्रयोग कर रहे थे, अच्छी टेक्नोलॉजी का प्रयोग कर रहे थे। अब जो भुगतान संतुलन था वो स्थिर हो गया था, ठीक हो गया था, सही हो गया था, क्योंकि निर्यात और आयात का जो एक बैलेंस था वो बन चुका था। वैसे ही हम अगर बात करें निर्यात की, तो निर्यात में पर्याप्त मात्रा में वृद्धि हुई थी, क्योंकि भुगतान संतुलन तभी तो सुधरा जब निर्यात और आयात दोनों में पर्याप्त हम आयात करने के लायक हुए, सक्षम हुए, हमारे पास इतनी विदेशी मुद्रा हुई कि हम आयात कर सकें, और हमने इतनी अच्छी टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया, इतने अच्छे प्रोडक्ट्स हमने बनाए, इतने एक्सेस प्रोडक्ट हमने बनाए कि हम निर्यात करने के सक्षम बन सकें। तीसरा एक सुधार ये देखने को मिला कि विदेशी निवेशों को यहाँ पर प्रोत्साहन दिया गया। अब आ, कुछ ऐसी कंपनियाँ कुछ थी जिनमें क्योंकि निवेश की ज़रूरत थी, पूंजी की ज़रूरत थी, तो विदेशी निवेशों के प्रोत्साहन के साथ ये जो बंद पड़ी जो इकाइयाँ थी वो फिर से चालू हो गई। साथ ही एक सुधार ये भी देखने को मिला कि विदेशी ऋणों पर जो निर्भरता थी उसको लगातार कम होते देखा गया। अब क्योंकि आयात हम पहले से काफ़ी अच्छा हम करने लगे थे, निर्यात भी हम करने लगे थे, तो यहाँ पर विदेशी मुद्रा का जो बैलेंस था वो बन चुका था, उद्योग धंधों ने गति पकड़ ली थी, तो बहुत ज़्यादा हमको विदेशी ऋण पर निर्भर नहीं रहना पड़ा और धीरे-धीरे ये जो विदेशी ऋण का बोझ हम पर बढ़ता जा रहा था वो कम होने लगा। साथ ही एक सुधार ये भी देखने मिला कि जो विदेशी मुद्रा कोष है उसमें भी लगातार वृद्धि होती गई, क्योंकि निर्यात व्यापार हमारा अच्छा होता गया, विदेशी व्यापार हम अच्छे से करते गए, तो जो विदेशी मुद्रा कोष था हमारा वो पर्याप्त मात्रा में बढ़ता चला गया। राजकोषीय घाटे की अगर हम बात करें तो लगातार हम देख रहे थे कि राजकोषीय घाटा बढ़ता जा रहा था, लेकिन उद्योग, व्यापार, व्यवसाय इन सब के विकास के साथ साथ धीरे धीरे हमने राजकोषीय घाटे पर भी नियंत्रण स्थापित कर लिया। तो कहीं ना कहीं इन सभी सुधारों में जो उदारीकरण की नीति थी वो काम में आई। अब अगर हम विकास में योगदान की बात करें, आर्थिक विकास में योगदान की, उदारीकरण की ये जो नीतियाँ सरकार ने बनाई, नियंत्रण को जो कम किया, उदारवादी एक व्यवस्था को अपनाया, तो उससे आर्थिक विकास में क्या योगदान मिला? तो सबसे पहले हम इसके विकास में योगदान की बात करें तो हम देखते हैं कि उत्पादन की गुणवत्ता में सुधार आया। हमने देखा कि किस तरह हम विदेशी, विदेशों से मशीनों का आयात करने लगे, पूंजीगत वस्तुओं का आयात करने लगे, कच्चे माल का आयात करने लगे, क्योंकि इन सब चीज़ों से प्रतिबंध हट चुका था। तो क्योंकि हमने बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया, बहुत अच्छे कच्चे माल का हमने प्रयोग किया, तो हमारे देश के जो उद्योग थे वहाँ पर जो वस्तु के, जो उत्पादित वस्तुओं की जो गुणवत्ता थी उनमें सुधार आना वाजिब था। वैसे ही भारतीय संसाधनों का एक कुशल दोहन होने लगा। बहुत सारे संसाधन, चाहे हम उनके खनिज संसाधनों की बात करें या जो हमारे प्राकृतिक संसाधन थे, उनके प्रचुर भंडार तो थे हमारे पास, लेकिन कैसे उनमें टेक्नोलॉजी को अप्लाई किया जाए, कैसे कुशलतम श्रम को उसमें नियोजित किया जाए, ये एक समस्या थी। तो जब उदारीकरण की नीतियों के साथ विदेशी विनियोग को प्रोत्साहित किया गया तो विदेशी विनियोग के चलते इन सभी जो प्राकृतिक संसाधन हमारे पास पड़े हुए थे, इनका एक प्रॉपर यूज़ होने लगा, उनका एक सही दोहन होने लगा। तो ये एक सुधार देखने को मिला। वैसे ही हम कहें तो जो निजी क्षेत्रों को बढ़ावा, हमने देखा कि किस प्रकार उदारीकरण के चलते लाइसेंसिंग और प्रतिबंधात्मक व्यवस्थाओं का को समाप्त किया गया, अनुचित जो बहुत सारे नियंत्रण थे सरकार के उद्योगों पर उनको समाप्त कर दिया गया और निजी क्षेत्रों को प्रोत्साहित किया। तो जाहिर सी बात है कि उद्योगों के क्षेत्र में निजी क्षेत्र का विस्तार जो है वो होना ही था। वैसे ही हम बात करें कि विदेशी पूंजी निवेश की, तो क्योंकि विदेशों से निवेश को आमंत्रित किया गया, विदेशी कंपनियों ने भारत में निवेश करना प्रारंभ किया, तो यहाँ से विदेशी निवेश को प्रोत्साहन मिला। साथ ही एक और अच्छी बात यह भी देखने को मिली कि जो घाटे का बजट था उस पर नियंत्रण स्थापित किया जा सका। अब क्योंकि आय के स्रोत कुछ थे नहीं, देश में रोजगार की कोई स्थिति, कोई संभावना बन नहीं रही थी। अब मूलभूत जो सुविधाएं थी उनको प्रदान कर पाना क्योंकि सरकार का फर्ज था, तो कैसे भी करके सरकार को मूलभूत सुविधाओं के लिए कुछ या तो विदेशों से ऋण लेके या अपने देश में जो थोड़ा बहुत जो है उसके माध्यम से मूलभूत सुविधाओं की तो पूर्ति करनी ही थी। तो लगातार जो घाटे का बजट बन रहा था उस पर रोक लगाई इन औद्योगिक विकास की नीतियों ने, क्योंकि उद्योगों का विकास हो चुका था, निर्यात के द्वारा हमने विदेशी मुद्रा भी अर्जित करनी शुरू कर दी थी, लोगों को रोजगार भी मिल रहा था, उनका जीवन स्तर भी सुधार रहा, सुधर रहा था। तो सरकार के ऊपर ये जो मूलभूत सुविधाओं को प्रदान करने का जो एक दबाव था वो कहीं ना कहीं कम होता गया और यही कारण है कि सरकार का जो बजट था, घाटे का जो लगातार घाटे का बजट था, उसमें थोड़ा बहुत नियंत्रण स्थापित किया जा सका। वैसे ही एक, एक बात यहाँ पर ये भी देखने को मिली कि भ्रष्टाचार में भी कमी आई। अब पहले क्योंकि जो सार्वजनिक इकाइयाँ थी वो अपने आप में स्वतंत्र थी, अकेली ही इकाइयाँ थी, उनकी प्रतिस्पर्धा में कोई दूसरी इकाई थी नहीं। निजी क्षेत्रों के आ, उन क्षेत्रों में प्रवेश पर बहुत सारे प्रतिबंध लगे हुए थे, तो कहीं ना कहीं अपना एकाधा एकाधिरात्मक जो आ, उनका रवैया था उसके लिए और सार्वजनिक क्षेत्र का अपना एक जो दबदबा था उसके चलते जो भ्रष्टाचार और लाल फीताशाही जो व्याप्त हो गई थी वो अब जबकि निजीकरण, जबकि निजी क्षेत्र उन उनमें प्रवेश ले चुके थे, तो कंपटीशन की जो भावना यहाँ पर विकसित विकसित हुई, प्रतिस्पर्धा ने यहाँ पर जब जन्म लिया तो सार्वजनिक क्षेत्र की भी इकाइयाँ इकाइयों के लिए ज़रूरी हो गया कि वो कुशलतम उत्पादन करें और सही प्रॉपर तरीके से वो अपने उद्योगों का संचालन करें। तो वहाँ पर जो भ्रष्टाचार और लाल फीताशाही व्याप्त थी उसमें भी कमी आई और काफ़ी हद तक उनमें सुधार आ गया।
तो यहाँ पर हमने देखा कि जब आर्थिक उदारीकरण को अपनाया गया तो आर्थिक विकास में उसका क्या योगदान रहा। लेकिन कहीं ना कहीं नीतियों से बहुत सारी हानियाँ भी हुई। हानि पर अगर हम एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि निर्यात में अपेक्षित वृद्धि नहीं हुई। हमने जो अपेक्षा की थी, जो एक्सपेक्ट किया था कि उदारीकरण को जब लाया जाएगा, यहाँ पर नियंत्रण को जब समाप्त कर दिया जाएगा तो बहुत ज़्यादा निर्यात बढ़ेगा। लेकिन निर्यात के पीछे सिर्फ उदारीकरण को लाना या नियंत्रण को समाप्त करना पर्याप्त नहीं था। पूंजी की कमी, श्रमिकों की कमी, प्रशिक्षण की कमी, ऐसे बहुत सारे फैक्टर थे जिन्होंने अभी भी निर्यात को गति प्रदान नहीं की थी और वो जो एक्सपेक्ट किया जा रहा था निर्यात की जो दर, उसको पाने में अभी भी जो देश था वो असमर्थ था। दूसरी एक इसकी हानि की बात करें तो हमने देखा आर्थिक विषमता का इससे जन्म हुआ। कहीं कहीं किसी किसी क्षेत्र में तो बहुत अच्छा विकास हुआ, बहुत अच्छा लोगों को रोजगार मिला, बहुत अच्छा जीवन स्तर सुधरा, लेकिन कई क्षेत्र थे जहां पर लोगों को रोजगार की जो संभावनाएं थी वो अभी भी शून्य पड़ी हुई थी। तो उस क्षेत्र के लोगों का न तो जीवन स्तर का सुधार हुआ, न वहाँ पर किसी प्रकार का कोई आर्थिक विकास हो पाया। तो कहीं ना कहीं ये जो स्थिति थी उससे आर्थिक विषमता ने जन्म लिया। वैसे हम तीसरी तीसरा पॉइंट देखें तो हम देखते हैं कि बहुराष्ट्रीय कंपनियां, मल्टीनेशनल कंपनियां जब देश में आई तो बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम, बहुत सारी ऐसे कमियां थी, क्योंकि सरकार ने बहुत सारे नियंत्रण भी हटा लिए थे, तो उसका जो खामियाजा था वो देश को भुगतना पड़ा। साथ ही मूलभूत समस्याओं की हमने बात कही। हमने मुख्य उद्देश्य यही माना कि हम आर्थिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे इसलिए ला रहे हैं कि मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति की जा सके। लेकिन आज भी आप देखते हैं कि गरीबी, अशिक्षा, बेरोजगारी, महंगाई, ये सारी जो ये तत्व हैं ये अभी भी मुंह फाड़े एक समस्या के रूप में हमेशा देश के सामने खड़े रहते हैं। साथ में हमने ये देखा कि निजीकरण जब हुआ तो उसका दुष्परिणाम हुआ। बहुत सारे निजी कंपनियां जब निजी क्षेत्र जब उद्योग में उतरे तो सार्वजनिक क्षेत्रों को कहीं ना कहीं उन्होंने दबा दिया। आज भी आप देखते होंगे कि बहुत सारी निजी कंपनियां ऐसी हैं जिनके कारण कई सौ साल पुरानी जो सार्वजनिक कंपनियां हैं वो बंद होने के कगार पे हैं। साथ ही एक दूसरा प्रभाव इसका ये भी रहा कि निजी क्षेत्रों में आगे बढ़ने की होड़ ऐसी हुई कि गला काट प्रतिस्पर्धा ने जन्म लिया, जिसके बारे में हम बीएसटी में काफ़ी विस्तार से पढ़ते हैं। तो ये भी एक दुष्परिणाम रहा। वैसे हमने यहाँ पे ये देखा कि जो क्षेत्रीय आर्थिक विषमता थी जिसके बारे में हमने बात कही, क्षेत्र के आधार पर जब हमने हम ओवरऑल ये तो बोल सकते हैं कि देश का विकास हो रहा है, लोगों का जीवन स्तर ऊंचा उठ रहा है, लेकिन प्रत्येक क्षेत्र पे जब हम व्यक्तिगत रूप से हम एक नज़र डालते हैं तो हम देखते हैं कि उन्हीं क्षेत्रों का विकास हुआ जहां बहुत अच्छी औद्योगिक इकाइयाँ थी। आज भी अगर हम देखते हैं तो हम देखते हैं कि देश के कुछ महानगर ऐसे हैं जो बहुत विकसित हैं, और उन्हीं महानगरों में पलायन से, उन्हीं महानगरों में जो है गाँव के लोग जो है वो पलायन करके जा रहे हैं। क्यों ऐसी स्थितियाँ बनी? जो बड़े-बड़े उद्योग धंधे व्यापार थे, क्या कारण ऐसा था कि एक निश्चित क्षेत्र में ही वो सीमित होकर रह गए और आज भी कहीं ना कहीं ये पलायनवादी जो विचारधारा है लोगों की, उसकी सहायता लोगों को लेनी पड़ रही है। तो कहीं ना कहीं उद्योगों का विकास तो हुआ, लेकिन आर्थिक विषमता वैसे ही बनी रही। इस नई आर्थिक नीति में उदारीकरण को अपनाकर क्या लाभ हुए, क्या हानि हुए, इन पूरी योजनाओं की जब समीक्षा की गई तो कुछ बिंदु निकल कर आए। यहाँ देखा गया कि जो आयात निर्यात व्यापार के बारे में हमने जो बात कही कि आयात को प्रोत्साहन मिला, निर्यात व्यापार काफ़ी बढ़ा, लेकिन आंकड़ों को अगर देखें तो कहीं ना कहीं ये देखा गया कि जो एक्सपेक्ट किया गया था निर्यात या आयात के संबंध में, शायद वहाँ तक, उस लिमिट तक, उस सीमा तक हम अभी तक नहीं पहुँच पाए थे। दूसरी एक बात यह देखी गई कि औद्योगिक विकास, हालाँकि विकास हुआ, लेकिन विकास की जो दर थी वो धीमी थी। यानी एक आंकड़ों से अगर हम देखें तो हमने यहाँ पे देखा कि उन्नीस सौ अंठानवे, अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे से दिसंबर उन्नीस सौ अंठानवे के आंकड़े कहते हैं कि औद्योगिक विकास की जो दर थी वो 3.5 परसेंट थी, जबकि उस कंडीशन में उस दौरान ये जो एक्सपेक्टेड रेट था वो 7 परसेंट था। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि 50 परसेंट भी उस लक्ष्य को हम प्राप्त नहीं कर पाए थे। तीसरा हमने यहाँ पे देखा कि जो बड़े उद्योग धंधे थे केवल उन्हीं को लाभ हो रहा था, क्योंकि जब हम विदेशी विनियोग की बात करते हैं, पूंजी निर्माण की बात करते हैं, मौद्रिक शक्तियों की जब हम बात करते हैं, तो ये बातें कहीं ना कहीं बड़े उद्योगों, बड़े व्यापारियों से ही रिलेटेड होती हैं। तो वही हुआ कि बड़े उद्योग व्यापार तो काफ़ी अच्छे से फले फूले, लेकिन छोटी औद्योगिक इकाइयाँ थी जो थी, उनकी जो अपनी समस्याएं थी वो अभी भी वैसी की वैसी बनी थी। अगला हमने एक, एक बात ये भी देखी कि विदेशी कंपनियों से हमारे देश की कंपनियों को ही खतरा बढ़ गया। जब हमने विदेशी कंपनियों को व्यापार व्यवसाय के लिए आमंत्रित किया, उनको प्रोत्साहित किया, चाहे हम प्रोडक्ट की क्वालिटी की बात करें या हम रॉ मटेरियल कच्चे माल की बात करें या हम उत्पादन टेक्निक की बात करें, कहीं ना कहीं विदेशी कंपनियों, विदेशी कंपनियां जो थी वो देश की कंपनियों को इन प्रोडक्ट के माध्यम, इन प्रोडक्ट के लिए उन्होंने पीछे छोड़ दिया और विदेशी कंपनियों का के अस्तित्व का जो खतरा है वो लग, मंडराता रहा और लगभग अभी तक मंडरा रहा है। वैसे ही हमने एक चीज़ ये भी देखा कि पूंजीवादी घातक प्रवृत्तियों का जन्म हुआ। अब क्योंकि सरकार ने बहुत सारी नियंत्रण व्यवस्थाओं को हटा लिया था क्योंकि उदारवादी नीति अपनानी थी, लेकिन इसका जो पूंजीवादी प्रवृत्ति के जो उद्योगपति थे उन्होंने कहीं ना कहीं इसका गलत फायदा उठाया। और जहां हमने समाजवादी व्यवस्था के लिए समाज की मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए आर्थिक नीति, आर्थिक नीतियों में सुधार की बात करके उन्नीस सौ इक्यानवे की आर्थिक नीति अपनाई, वो कहीं ना कहीं पूंजीवादी जो विचारधारा थी उसकी भेंट चढ़ गई।
आर्थिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे के अंतर्गत जब अर्थव्यवस्था में सुधार के दृष्टिकोण से बहुत सारी नीतियाँ लाई गई तो उनमें हमेशा ये प्रयास किया गया कि सार्वजनिक क्षेत्रों के साथ-साथ निजी क्षेत्रों को भी जो उद्योग है, व्यवसाय है, वहाँ पर प्रवेश देने के लिए जो प्रतिबंध है वो हटा दिए जाएं। यहाँ इसका परिणाम ये हुआ कि जो निजी क्षेत्र थे वो भी अब उद्योग और व्यवसाय में उन्होंने बहुत अच्छे से अपनी पैठ जमा ली। एक ये भी परिणाम हुआ कि सरकारी से ज़्यादा जो कंपनियां हैं वो निजी क्षेत्रों की हो गई और इस तरह से निजीकरण का जन्म हुआ। अब ऐसा हुआ क्या, मतलब क्या ऐसी चीज़ें करनी पड़ी, कैसा जो, जो कंपनियां था, कंपनियां थी उनका प्राइवेटाइजेशन, उनका निजीकरण किस प्रकार किया गया। एक प्रोसेस को अगर हम देखें तो हम देखते हैं कि इसके अंतर्गत सबसे पहले जो सार्वजनिक क्षेत्र के लिए सुरक्षित सत्रह उद्योग थे उनकी संख्या को कम करके छह कर दिया गया। यानी कुछ ऐसे विशेष उद्योग जो सुरक्षा के दृष्टिकोण से आ, सरकार के पास रहने बहुत ज़रूरी थे उन्हीं को प्रतिबंधों के अंतर्गत रखा गया, बाकी सभी जो उद्योग थे उनको निजी क्षेत्र के लिए खोल दिया गया। साथ ही निजीकरण के क्षेत्र में एक ये काम भी किया गया कि छठवीं योजना के अंत तक जो देश में किए जाने वाले जो व्यय थे उनके बारे में अगर हम देखें तो सार्वजनिक व्यय का एक भाग निजी क्षेत्र की जो तुलना में था वो अधिक था, लेकिन बाद में जब प्राइवेटाइजेशन की बात आई तो आठवीं योजना में इसे कम करके 45% कर दिया गया। और यहाँ पर जो निजी क्षेत्र थे, निजी क्षेत्रों को जो सहायता राशि जो प्रदान की जा रही थी, निवेश या कह सकते हैं कि निवेश जो निजी क्षेत्रों में किया जा रहा था उसे बढ़ाकर 55% तक कर दिया गया। तो यहाँ पर पहले का जो, पहले की जो नीतियाँ थी जिसमें सार्वजनिक क्षेत्र को बढ़ावा देने, सार्वजनिक क्षेत्र को अग्रणी करने का काम किया जा रहा था, अब निजीकरण के लाभ को देखते हुए यहाँ पर जो कार्य हो रहे थे वो सब उल्टे हो गए। निजी क्षेत्र का जो शेयर था, उनकी जो विनियोग की जो भागीदारी थी उनमें उसको कम करके प्राइवेट क्षेत्र में विनियोग को बढ़ा दिया गया। साथ ही एक काम ये भी किया गया कि सार्वजनिक क्षेत्र के जो शेयर थे उनको भी निजी क्षेत्रों में निवेश के लिए खोल दिया गया। तो इससे एक ये भी लाभ हुआ कि निजी क्षेत्रों का जो पूंजी बाजार था या जो उनकी वित्तीय सहायता की जो योजनाएं थी वो और अधिक विस्तृत हो गई। साथ ही हमने यहाँ पे देखा कि सार्वजनिक क्षेत्र में निजी क्षेत्र की भागीदारी भी बढ़ा दी गई, यानी सार्वजनिक क्षेत्र में भी निजी क्षेत्र चाहे तो वो अपने शेयर रख सकती है, उनके शेयर को वो परचेस कर सकती है, इस तरह की व्यवस्था भी की गई।
साथ ही ये भी देखा गया कि वित्त व्यवस्था जो थी वो बहुत कठिन थी। वित्त को लेना और फिर उद्योग प्रारंभ करना कहीं ना कहीं एक कठिन प्रक्रिया होती थी। तो बैंकिंग प्रणाली में सुधार के माध्यम से जो वित्त व्यवस्था थी वो आसान बना दी गई। तो ये ऐसे कुछ काम किए गए जिसके कारण जो निजी क्षेत्र था उनका विस्तार पहले से ज़्यादा स्पीड में होने लगा और निजीकरण की जो बात थी, निजीकरण की जो बात कही गई थी वो यहाँ पर देखने को मिली। अब क्या ऐसे कारण थे, क्यों जरूरत पड़ी निजीकरण की, ये देखते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाना था। हमने देखा कि उन्नीस सौ छप्पन के बाद जो औद्योगिक नीति आई वहाँ पर सार्वजनिक क्षेत्र पे बहुत ज़्यादा फोकस किया गया और निजी क्षेत्र पर बहुत सारे प्रतिबंध लगा के रखे हुए थे। तो कहीं ना कहीं एक पूंजीगत जो व्यवस्था थी, श्रमिकों की जो संख्या थी वो कहीं ना कहीं निष्क्रिय पड़ी हुई थी, क्योंकि सार्वजनिक क्षेत्र के पास इतना इतनी पूंजी, इतना श्रम नहीं था जिससे जितने भी संसाधन हमारे पास पड़े हुए हैं उनका पूरा का पूरा या समुचित दोहन हो पाए। तो कहीं ना कहीं अर्थव्यवस्था जो थी वो कमज़ोर होती जा रही थी। तो यहाँ पर निजी क्षेत्र को भी अर्थव्यवस्था में लाना या उनकी भागीदारी सुनिश्चित करना जरूरी लगने लगा। और सबसे पहली बात और सबसे महत्वपूर्ण बात यही थी कि ओवरऑल इसका मुख्य उद्देश्य ही यही था कि अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाने के लिए निजीकरण को यहाँ पर लाया गया। दूसरा हम इसका कारण देखें तो हम देखते हैं कि उत्पादन की गुणवत्ता में सुधार लाना था। हमने देखा कि आयात के लिए हम दूसरे देशों पर निर्भर थे, लगातार निर्भर हो रहे थे, लेकिन निर्यात जो था हमारा कम होते जा रहा था और ऐसी कंडीशन में भुगतान संतुलन की जो स्थिति थी वो बिगड़ती जा रही थी। और निर्यात कम होने का एक सबसे महत्वपूर्ण कारण यही था कि हमने जो हम जो प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करते थे, जिन वस्तुओं का हम उत्पादन करते थे अपने देश में, कहीं ना कहीं उनकी गुणवत्ता ऐसी नहीं थी जिसको हम विदेशों में बेच सके या जिनका हम निर्यात कर सके। तो हमको वहाँ पर आ, उन सारे उत्पादों की गुणवत्ता में सुधार लाना बहुत ज़रूरी हो गया था। शायद सार्वजनिक क्षेत्र की जो कंपनियां थी उनका प्रयास यहाँ पर उत्पाद की गुणवत्ता में सुधार लाने का प्रयास असफल हो रहा था, इसलिए निजी क्षेत्रों को यहाँ प्रवेश दिया जाना जरूरी समझा गया। वैसे ये कारण ये भी था कि सार्वजनिक क्षेत्र जो थे वहाँ पर बहुत सारे दोष व्याप्त थे, जैसे कि हमने पहले भी देखा भ्रष्टाचारी और लाल फीताशाही ऐसी हावी हो गई थी कि प्राकृतिक संसाधनों का न तो समुचित दोहन हो रहा था और न ही मानवीय संसाधनों का। तो यहाँ पर इन दोषों को दूर करने के लिए भी निजी क्षेत्रों को प्रवेश देना बहुत जरूरी हो गया था।
एक कारण ये भी हो सकता है कि यहाँ पर पूंजी की पर्याप्त उपलब्धता न हो पाने के कारण शायद कहीं ना कहीं जो सार्वजनिक इकाइयाँ थी वो कमज़ोर होती जा रही थी। निजीकरण के बाद जब निजी कंपनियों को यहाँ उद्योगों में, व्यवसायों में प्रवेश दिया गया तो वहाँ पर जो संचित पूंजी पड़ी हुई थी वो जब अर्थव्यवस्था में आई तो शायद कहीं ना कहीं आर्थिक विकास को यहाँ पर गति मिली। तो ये भी एक महत्वपूर्ण कारण था कि निजीकरण का जन्म हुआ। वैसे ही हम देख सकते हैं कि मानवीय संसाधनों का कुशलतम प्रयोग शायद सिर्फ सार्वजनिक क्षेत्र की इकाइयों के द्वारा नहीं हो पा रहा था। दूसरी बात हम ये भी देख सकते हैं कि सार्वजनिक क्षेत्र की जो इकाइयाँ थी उनकी संख्या इतनी ज़्यादा थी ही नहीं कि देश में जो भी मानवीय संसाधन है या जो कुशल श्रमिक हो उनको पर्याप्त रोजगार मिल पाए। तो ये जो मानवीय जो संसाधन है वो व्यर्थ ही पड़े हुए थे, इनका समुचित उपयोग हो नहीं पा रहा था। तो यहाँ जब निजीकरण के अंतर्गत जब निजी इकाइयों को, प्राइवेट कंपनियों को जब अवसर दिया गया तो न केवल आर्थिक विकास में इन्होंने योगदान दिया, साथ ही साथ जो मानवीय संसाधन थे उनका भी कुशलतम प्रयोग हुआ, लोगों का जीवन स्तर भी सुधरा क्योंकि उनको रोजगार की प्राप्ति होने लगी। तो ये कुछ ऐसे कारण थे जिनके कारण निजीकरण का जन्म हुआ, यानी निजी करण को यहाँ पर आर्थिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे के अंतर्गत शामिल करने की जरूरत पड़ी। अब अगर हम एक नज़र डालें कि लाभ क्या हुआ, जब निजीकरण की बात आई, निजीकरण किया गया कंपनियों का, तो क्या-क्या लाभ हुआ? तो लाभ हम यहाँ पे देख सकते हैं कि उत्पादन की गुण-, गुणवत्ता में सुधार आई, क्योंकि कारण यही था, आ, किया इसीलिए गया निजीकरण क्योंकि गुणवत्ता ऐसी नहीं थी वस्तुओं की कि निर्यात योग्य हो। तो जब निजीकरण किया गया तो बहुत सारी कंपनियां जब व्यवसाय के क्षेत्र में आई, उन्होंने अच्छे मानव संसाधनों का प्रयोग किया, अच्छे क्वालिटी के कच्चे माल का प्रयोग किया और उसके बाद अच्छी टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया। तो यहाँ पर जो उत्पादन होने लगा उसकी गुणवत्ता में काफ़ी सुधार आया और निर्यात योग्य जो उत्पाद थे उनका उत्पादन हम करने लगे। साथ ही एक लाभ ये भी हुआ कि विविधता भी आई, यानी हम पहले एक ही तरह के जो प्रोडक्ट हैं उनका उपयोग हम कर रहे थे, लेकिन जब बहुत सारी कंपनियां उत्पादन में जब जुट गई तो बहुत सारे अलग-अलग प्रकार के जो हम वस्तुओं का हम यूज़ करने लगे, यानी हमारे उपभोग में भी विविधता आ गई। वैसे ही एक लाभ हम ये भी कह सकते हैं कि हम विदेशों से जो आयात पे लगातार निर्भर होते जा रहे थे वो कम हुआ, क्योंकि निजी क्षेत्रों के आने के बाद बहुत सारी औद्योगिक इकाइयाँ बढ़ गई और बहुत सारी ऐसी वस्तुओं का उत्पादन हम अपने ही देश में करने लगे जिनको कि हम पहले बाहर से आयात करते थे या जिनके उपयोग के लिए हमको लगातार विदेशों पर निर्भर रहना पड़ा था।
दूसरा एक दृष्टिकोण ये भी हो सकता है कि निर्यात की जो समस्या थी, यहाँ पर आयात निर्यात से भुगतान संतुलन की जो समस्या थी वो भी खत्म हुई, क्योंकि निजीकरण से गुणवत्ता में सुधार आया, जैसे कि हमने देखा तो हमारी जो निर्यात, हमारा जो निर्यात व्यापार था वो भी काफ़ी अच्छे से गति पकड़ लिया उसने भी। अब उसके बाद प्राकृतिक संसाधन की अगर हम बात करें तो पहले भी हमारे देश में प्राकृतिक संसाधन थे, लेकिन ऐसी इकाइयाँ, ऐसी कंपनियाँ नहीं थी कि उनका समुचित दोहन हो सके। प्राइवेटाइजेशन के बाद जब निजी कंपनियों ने इन प्राकृतिक संसाधनों का दोहन करना शुरू किया तो इन संसाधनों का समुचित दोहन होना प्रारंभ हो गया। वैसे ही हम एक, एक लाभ इसका ये भी कह सकते हैं कि इससे जब निजी कंपनियाँ उद्योगों में आई, व्यवसायों में आई, तो सार्वजनिक और निजी कंपनियों में और आपस में ही निजी कंपनियों में काफ़ी प्रतिस्पर्धा ने जन्म लिया और प्रतियोगिता के कारण सभी कंपनियों ने अपनी गुणवत्ता में सुधार लाने के लिए, अच्छे से अच्छा प्रोडक्ट बनाने के लिए उन्होंने काफ़ी प्रयास किया और इसका पूरा का पूरा लाभ देश की जनता को भी मिला। साथ ही ये भी देखा गया कि जो सार्वजनिक क्षेत्र के दोष थे, जैसे लाल फीताशाही या भ्रष्टाचारी की बात हम कर रहे थे, तो क्योंकि प्रतियोगिता का जन्म यहाँ पर हुआ, आगे आने की होड़ सी लग गई, तो यहाँ कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार का अंत होना स्वाभाविक था। तो ये तो थे लाभ, जबकि निजीकरण किया गया तो देश की अर्थव्यवस्था को क्या लाभ पहुँचा, लेकिन साथ-साथ इसके अपनी कुछ हानियाँ भी थी। हानियों पर एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि यहाँ पर जो प्रतिस्पर्धा की बात हम करते हैं उसने एक अलग रूप ले लिया था। हालाँकि एक स्वस्थ प्रतिस्पर्धा जो है वो किसी भी व्यवसाय व्यापार के लिए बहुत ज़रूरी होती है, लेकिन जब वही प्रतिस्पर्धा बहुत आगे बढ़ जाती है तो वो एक गला काट प्रतिस्पर्धा का रूप ले लेती है, तो वहाँ पर अर्थव्यवस्था को लाभ ना होकर हानि होने लगती है, या हम कहें तो उत्पादकों को लाभ ना होकर हानि होने लगती है। तो वो जो प्रतिस्पर्धा की स्थिति थी वो कहीं ना कहीं गलत हो गई। दूसरी हानि की हम बात यहाँ पर करें तो एक पूंजीवादी विचारधारा का जन्म हुआ। जो उद्योगपति थे, व्यवसायी थे, ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त करने के दृष्टि से कहीं ना कहीं वो मजदूरों का, श्रमिकों का शोषण करते हुए नजर आए। तो यहाँ पर जो पूंजीवादी एक अर्थव्यवस्था थी, पूंजीवादी जो विचारधारा थी, उसका जन्म होने लगा। वैसे ही इसकी हानि पर हम एक नज़र डालें तो देखते हैं कि क्षेत्रीय आर्थिक असंतुलन भी बढ़ा। जो निजीकरण के दौरान जिन कंपनियों उद्योगों की स्थापना की गई, वो उन्होंने हमेशा प्रयास किया कि वो किसी विकसित क्षेत्र में अपनी कंपनियों को स्थापित करें, किसी विकसित शहर में उन कंपनियों को स्थापित किए करें। तो इसका दुष्परिणाम ये हुआ कि जहाँ पर वो कंपनियाँ स्थापित की गई, जहाँ पर वो उद्योग धंधे स्थापित किए गए, वहाँ के लोगों को तो बहुत अच्छा रोजगार प्राप्त हुआ, उनके जीवन स्तर में सुधार आया। लेकिन जो पिछड़े हुए क्षेत्र थे, ग्रामीण जो इलाके थे, वहाँ से लोगों को दूर जाके नौकरी कर पाना कहीं ना कहीं कष्टप्रद हुआ और उनका जो जीवन स्तर था वो वैसा का वैसा बना रहा। तो आर्थिक विषमता ने भी, जो क्षेत्रीय आर्थिक विषमता ने भी यहाँ पर जन्म लिया।
वैसे ही हम इसके खाने की बात करें तो मूलभूत समस्याओं का समाधान बहुत हद तक नहीं हो पाया। आर्थिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे को जब लाया गया तो उसका सबसे पहला उद्देश्य यही था कि उस समय जो महँगाई, बेरोजगारी और भुखमरी की स्थिति बनी हुई थी, सरकार का ये मानना था कि कम से कम हम नीतियों में परिवर्तन करके लोगों के, देश के जनता की कम से कम मूलभूत समस्या को तो हम हल कर सकेंगे। और उसी मूलभूत समस्या को पॉइंट में रखकर चाहे हम उदारीकरण कहें या निजीकरण करें कहें या वैश्वीकरण, सबको उस दायरे में लाया गया। लेकिन कहीं ना कहीं सारी नीतियों के क्रियान्वित होने के बाद भी जो महँगाई, भुखमरी और बेरोजगारी की समस्या थी वो आज तक लगभग वैसे ही बनी हुई है। यानी कहीं ना कहीं ये सभी मुद्दे जो है आज भी वैसे ही ज्वलंत मुद्दे बनकर रह जाते हैं। वैसे ही अगर हम बात करें दुष्परिणामों की, तो जैसे हमने देखा कि सार्वजनिक क्षेत्र में बहुत सारे दुष्परिणाम व्याप्त थे, वैसे ही जब निजी क्षेत्रों में नियंत्रण हटा लिया गया, प्रतिबंधों को हटा दिया गया, तो कहीं ना कहीं उसमें जो भ्रष्टाचारी जो थी, करों का जो अपवंचन था, ये सारी समस्याएँ वहाँ पर देखने को मिली। तो ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिनके आधार पर हम कह सकते हैं कि हालाँकि सरकार का मुख्य उद्देश्य अर्थव्यवस्था में सुधार लाना था निजीकरण के द्वारा, लेकिन कहीं ना कहीं निजीकरण के काफ़ी दुष्परिणाम भी देखने को मिले। अब आर्थिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे के ही अंतर्गत तीसरा जो प्रयास किया गया वो था वैश्वीकरण का, ग्लोबलाइजेशन। ये माना गया कि सारा विश्व एक है। अगर आर्थिक नीतियों की बात करें, अगर व्यापार की बात करें, तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि विदेशी व्यापार को बहुत ज़्यादा महत्व देना इसके अंतर्गत कहीं ना कहीं अर्थव्यवस्था के सुधार के लिए आवश्यक माना गया। यानी आयात निर्यात के का जो व्यापार है, विदेशों से किया जाना जो वाला जो व्यापार है, उसको कैसे प्रोत्साहित किया जाए, उसको कैसे आगे बढ़ाया जाए, वो सारी चीज़ें इसके अंतर्गत शामिल की गई। ग्लोबलाइजेशन या वैश्वीकरण की अगर हम बात करें तो इसे खुलेपन की नीति भी कह सकते हैं, यानी कि देश ने अप, अपने जो दरवाजे हैं वो अन्य देशों के क्रय विक्रय के लिए, अन्य देशों से माल के आयात निर्यात के लिए उन्होंने खोल दिया, तो एक इसको हम खुलेपन की नीति भी कह सकते हैं। वैसे ही यहाँ पर एक बात जो महत्वपूर्ण और देखने को मिली, हम ये कह सकते हैं कि हमने अपने देश के व्यापार को दूसरे देशों के व्यापार से जोड़ दिया। तो वैश्वीकरण के आधार पर जो विकसित उद्योग थे, जो देश में जो अच्छे उत्पादन हो रहे थे, जिनकी गुणवत्ता अच्छी थी, उनको ज़्यादा से ज़्यादा विदेशों में बेचने का प्रयास किया गया ताकि विदेशी मुद्रा अर्जित की जा सके। और उसी विदेशी मुद्रा के द्वारा फिर आयात की जो समस्या थी, कच्चे माल के या पूंजीकृत वस्तुओं के आयात की जो समस्या थी, उनको हल करने का प्रयास किया गया। तो ये कुछ ऐसे कारण थे जिनके कारण वैश्वीकरण की नीति अपनाई गई और उपाय क्या किए गए इसके अंतर्गत, क्या क्या ऐसा किया गया कि वैश्वीकरण की नीति को प्रोत्साहित किया जा सके। तो आइए देखते हैं कि कौन कौन से ऐसे उपाय किए गए जिससे वैश्वीकरण की नीति को प्रोत्साहित किया जा सके।
नई आर्थिक नीति में अर्थव्यवस्था के खुलेपन के लिए निम्नलिखित उपाय किए गए हैं। पहला, सन उन्नीस सौ इक्यानवे की नई आर्थिक नीति के लागू होने से पहले विदेशी पूंजीपति भारत के कंपनियों में केवल 40 प्रतिशत तक ही निवेश कर सकते थे तथा विदेशी निवेश से प्रत्येक मामले में अलग से स्वीकृति की जरूरत होती थी। लेकिन अब विदेशी भारतीय कंपनियों में इक्यावन प्रतिशत तक निवेश कर सकते हैं तथा इसकी अनुमति स्वतः ही मिल जाएगी। दूसरा, विनिमय दर का समायोजन करने के लिए सरकार ने 1 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में रुपए का औसतन 20 प्रतिशत अवमूल्यन कर दिया। इसका उद्देश्य निर्यात प्रोत्साहन, आयात प्रतिस्थापन तथा पूंजी के अंतर्प्रवाह की गति को तीव्र करना था। सन उन्नीस सौ बयानवे तिरानवे के बजट में निर्यातों को प्रोत्साहित करने के लिए भारतीय रुपए की आंशिक परिवर्तनीयता कर दी गई। चौथा, सन उन्नीस सौ इक्यानवे में नई विदेशी व्यापार नीति दीर्घकाल अर्थात पाँच वर्ष के लिए घोषित की गई। इस नीति की मुख्य विशेषताएं इसकी उदारता है। इस नीति में व्यापार में लगे सभी नियंत्रण और प्रतिबंधों को हटा दिया गया है। खुली प्रतियोगिता को प्रोत्साहन दिया गया है तथा उसके लिए सभी सुविधाएँ प्रदान की गई हैं। अब कुछ विशिष्ट वस्तुओं को छोड़कर किसी भी वस्तु का आयात निर्यात किया जा सकता है। सरकारी एजेंसियों द्वारा खरीदी या बेची जाने वाली वस्तुओं की संख्या भी सीमित करके अब सभी को व्यापार के समान अवसर दिए गए हैं। इस नीति की एक विशेषता यह है कि प्रशासनिक नियंत्रणों को न्यूनतम कर दिया गया है। पांचवा, भारतीय अर्थव्यवस्था को अंतर्राष्ट्रीय रूप से प्रतियोगी बनाने के लिए सीमा शुल्क तथा टैरिफों को धीरे-धीरे कम कर दिया गया है। छठवां, अर्थव्यवस्था के खुलेपन का विस्तार करने के लिए विदेशी निवेश तथा आधुनिक तकनीक को प्रोत्साहित किया गया है। सातवां, भुगतान संतुलन के घाटे को पूरा करने के लिए कई कदम उठाए गए हैं। निर्यातों को प्रोत्साहित किया गया है। संसार के विदेशी व्यापार में भारत के हिस्से को बढ़ाने के लिए विशेष प्रयत्न किए गए हैं।
अब जब वैश्वीकरण को आर्थिक नीतियों के अंतर्गत लाया गया तो निश्चित सी बात थी कि अर्थव्यवस्था में काफ़ी सुधार होना ही था। इसके क्या प्रभाव पड़े, आइए देखते हैं। वैश्वीकरण का के प्रभाव को हम दो भागों में बांटकर यहाँ पर अध्ययन करेंगे, एक तो अनुकूल प्रभाव और दूसरा प्रतिकूल प्रभाव। जैसे हमने देखा था कि जब निजीकरण की बात आई, जब उदारीकरण की बात आई तो उसके भी कुछ अनुकूल प्रभाव थे और कुछ प्रतिकूल प्रभाव भी थे, कुछ लाभ थे तो कुछ हानियां भी थी। तो बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर वैश्वीकरण के बारे में भी हम कह सकते हैं कि कुछ लाभ है और कुछ हानियां हैं। तो कौन-कौन से अनुकूल प्रभाव पड़े, यानी कौन-कौन से लाभ थे? सबसे पहली बात तो उत्पादकता के स्तर में वृद्धि हुई, यानी क्योंकि हम, हमने अपने देश के जो उद्योग थे उनको हम विदेशों से जोड़ दिए। कच्चा माल जो था वो हम अपने देश का भी यूज़ कर रहे थे और बाहर से भी आयात कर रहे थे। जो पूंजीकृत वस्तुएं थी, मशीनें थी, वो हम अपने देश के भी यूज़ कर रहे थे और ज़रूरत पड़ने पर हम बाहर से भी, क्योंकि प्रतिबंध हट चुका था तो बाहर से भी आयात कर रहे थे। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें थी जिनके कारण उत्पादकता में बहुत ज़्यादा वृद्धि हुई। दूसरा एक लाभ इसका ये देखने को मिला कि कार्यकुशलता में सुधार आया, क्योंकि हमने टेक्नोलॉजी भी आयात करनी शुरू कर दी थी। तो जाहिर सी बात है कि लोगों की जो कार्यकुशलता थी उसमें भी उस सुधार आया। अब जो हम यहाँ पर वस्तुओं का उत्पादन कर रहे थे नई टेक्नोलॉजी के माध्यम से और कार्यकुशल श्रमिकों के माध्यम से, उनसे जिन वस्तुओं का हम उत्पादन कर रहे थे वो श्रेष्ठ किस्म के थे, बहुत अच्छी वस्तुओं का उत्पादन कर रहे थे। हम ऐसी वस्तुओं का उत्पादन हमने करना शुरू कर दिया था जिनकी मांग विदेशी व्यापार में भी थी, विदेशों में थी। तो यहाँ से हमारे निर्यात व्यापार को भी काफ़ी प्रोत्साहन मिला। अब यहाँ से जो नए अवसर थे उनका भी जन्म हुआ, क्योंकि यहाँ से हमारा निर्यात व्यापार जो था वो काफ़ी प्रोत्साहित हुआ, तो विदेशों यहाँ का जो सामान है उनको विदेशों में जाने का अवसर मिला। तो ये ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिनके आधार पर हम कह सकते हैं कि वास्तव में वैश्वीकरण का लाभ यहाँ देखने को मिला। लेकिन कुछ प्रतिकूल प्रभाव भी देखने को मिले। कौन-कौन से प्रतिकूल प्रभाव हमने देखे कि श्रमिकों का की जो मजदूरी है या उनकी वास्तविक मजदूरी है उस पर काफ़ी गलत प्रभाव पड़ा। जैसे कि हमने पहले भी देखा था, जिस प्रकार निजीकरण के आने के साथ पूंजीवादी एक विचारधारा का जन्म हुआ, वैसे उसका जो प्रभाव था वो यहाँ तक पड़ा और यहाँ पर भी जो श्रमिकों को प्रॉपर जो मजदूरी मिलनी चाहिए थी वो कहीं ना कहीं इफेक्ट हुई, कहीं ना कहीं उनकी वास्तविक मजदूरी की दर घटती गई। क्योंकि हम बाहर से विदेशों से टेक्नोलॉजी का, मशीनों का आयात करते गए तो कहीं ना कहीं श्रमिकों की संख्या, जो श्रमिकों की जो ज़रूरत थी वो कम होती चली गई। दूसरी एक हानि यहाँ पे ये देखी गई कि जो बड़े उद्यम थे, बड़े उद्योग थे, उनको तो लाभ हुआ, लेकिन जो छोटी-छोटी औद्योगिक इकाइयाँ थी उनको इन नीतियों से बहुत ज़्यादा लाभ नहीं हुआ। साथ ही ये भी देखा गया कि जो सरकार की प्राथमिकताएं थी, हम वो हमेशा ये देखा गया कि उन्होंने जो बड़े उद्योग थे, जो विदेशी व्यापार करने के योग्य थे, जिनकी इकाइयाँ निर्यात योग्य सामान बनाने के योग्य थी, उन पर सरकार ने फोकस किया। यहाँ पर भी एक पक्षपातपूर्ण भावना का निर्माण हुआ, तो कहीं ना कहीं ये भी गलत था।
तो ये तो रही वैश्वीकरण की बात। अब अगर हम पूरी की पूरी आर्थिक नीति पर एक नज़र डालें और उसके लाभ और हानियों की चर्चा करें तो हम देखते हैं कि नई आर्थिक नीति में क्या लाभ हुए और कौन-कौन से उसके दोष थे। ओवरऑल जो लाभ उदारीकरण से हुआ, जो लाभ वैश्वीकरण से हुआ और जो लाभ निजीकरण से हुआ, उन सारे लाभ को हम ये कह सकते हैं कि यही आर्थिक नीतियों के लाभ थे। जैसे कि एक हम शॉर्ट में एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि भुगतान संतुलन की जो समस्या थी वो कम हो गई या समाप्त हो गई, यानी कि निर्यात व्यापार बढ़ा, विदेशी मुद्रा हमारे पास आई और आयात के लिए हमको विदेशी मुद्रा मिल गई तो हम आयात भी अच्छे से करने लगे, तो भुगतान संतुलन वाली बात यहाँ पर जो समस्या थी वो समाप्त हो गई। दूसरा हम कह सकते हैं कि उत्पादन के दर में वृद्धि हुई, अधिक से अधिक इकाइयों का उत्पादन होने लगा, उत्पादन की गुणवत्ता में सुधार हुआ, कार्यकुशलता में सुधार आया, विदेशी ऋण की जो आ, समस्या थी वो हल हो गई निर्यात व्यापार के प्रोत्साहन होने के साथ साथ ही, और साथ में लोगों के जीवन स्तर में सुधार आया। अब अगर हम हानियों की बात करें तो हमने तो हमने निजीकरण, वैश्वीकरण और उदारीकरण की जो हानियां देखी, लगभग वो सारी हानियां आर्थिक नीति की हानियां हैं। यानी हमने यहाँ पर देखा कि सार्वजनिक क्षेत्र का जो निवेश था वो घट गया क्योंकि सरकार का पूरा का पूरा फोकस निजीकरण पर चला गया। दूसरा हम ये कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा जो उदारवादिता थी वो कहीं ना कहीं दीर्घकाल में आगे चलकर हानिकारक सिद्ध हुई। जो निजी कंपनियां थी वो कहीं ना कहीं इतनी अच्छी, इतनी ज़्यादा उन्होंने पैठ बना ली कि सार्वजनिक कंपनियां उनके कारण या तो बंद होने के कगार पर आ गई या फिर बंद हो गई। एक इसकी हानि ये भी हम कह सकते हैं कि विदेशों पर जो निर्भरता थी वो बढ़ गई। जब विदेशी व्यापार के अंतर्गत हमने निर्यात व्यापार को प्रोत्साहित किया, आयात व्यापार को प्रोत्साहित किया, ज़्यादा से ज़्यादा सामान हम आयात के अंतर्गत जब हम बाहर से मंगाने लगे और लोगों को उन सामानों के उपभोग की आदत पड़ गई, तो कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि विदेशों पर हम इन चीज़ों के उपयोग के लिए निर्भर हो गए। तो हमने यहाँ पे देखा कि किस तरह से आर्थिक नीतियों के अंतर्गत उन तमाम योजनाओं को शामिल किया गया और काफ़ी हद तक ये प्रयास किया गया कि वैश्वीकरण, निजीकरण या उदारीकरण के द्वारा जो अर्थव्यवस्था की जो समस्या है या जिसे हम कहें कि मूलभूत समस्या है, उसे हल किया जा सके। काफ़ी हद तक हल किया भी जा सका, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ऐसे इसके दोष भी थे जिसके कारण कुछ समस्याएं बनी रही और अभी तक बनी हुई हैं।